अस्सलाम वालेकुम, welcome back to another video. तो जी आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं वाइटनिंग क्रीम के हवाले से। यस, आप लोगों को ये वाइटनिंग क्रीम जो हम आज बनाएंगे ना, ये वाइटनिंग क्रीम आप लोगों को कर देगी भी चट्टा गोरा, जो जो आप लोग चाहे, ठीक है। तो जी हम बनाने जा रहे हैं जी ये एक अदद वाइटनिंग क्रीम। ये आप देख सकते हैं इस तरह से ये वाइटनिंग क्रीम बनेगी। तो आप लोगों को आज मैं ये बनाना सिखाऊंगी। यस, हम इसके अंदर सिर्फ थ्री इंग्रेडिएंट्स कह लें या फोर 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 हो सकते हैं, चलो थ्री इंग्रेडिएंट्स का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। और इसमें ये खाली वाइटनिंग क्रीम नहीं होगी जी, ये वाइटनिंग के साथ साथ आपको ग्लो भी प्रोवाइड करेगी। यस, तो वाइटनिंग और ग्लो दोनों का मिक्सचर मैं लेकर आई हूँ आज की इस वीडियो में। तो I hope आप लोगों को ये अच्छा लगेगा, क्योंकि वाइटनिंग तो करेगा और साथ साथ आपको ग्लो प्रोवाइड करेगा। तो चलिए देर किए बगैर वीडियो को करते हैं स्टार्ट और सबसे पहले बनाना शुरू करते हैं अपनी ये वाली वाइटनिंग क्रीम, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगी इसका इस्तेमाल कैसे करना है आप लोगों ने। चलिए जी फटाफट से अपनी वाइटनिंग क्रीम बनाना स्टार्ट करते हैं, जो कि आपको रातों रात दिनों में ही आपको चिट्टा गोरा कर देगा। तो हमें उसके लिए जी चाहिए सबसे पहले अपनी नाइट क्रीम। कोई सी भी नाइट क्रीम ले सकते हो जो आपको नाइट क्रीम सूट करती है, कोई सी भी नाइट क्रीम जो आपके चेहरे के अकॉर्डिंगली है। अच्छा, अगर आपके पास नाइट क्रीम अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह मॉइस्चराइज़र क्रीम जो क्रीम फॉर्म में होती है मॉइस्चराइज़र, वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। लाइक जैसे निविया की क्रीम होती है या कुछ इस तरह से, तो आप मॉइस्चराइज़र क्रीम भी ऐड कर सकते हैं। तो मैंने फ़िलहाल ली है नाइट क्रीम, ये मेरे फेस पे सूट करती है, अपने अकॉर्डिंगली मैंने ली है नाइट क्रीम। इसके बाद जी हम इसमें डालने जाएंगे वैसलीन थोड़ी सी, ठीक है। और वैसलीन जो है हमने इसकी थोड़ी सी ही मिकदार डालनी है इसके अंदर, आप ये देख सकते हो। बस ये वाली जो है इतनी सी हम डालेंगे इसके अंदर वैसलीन, ताकि हमें थोड़ा चिट्टे के साथ साथ थोड़ा ग्लो भी तो देना भाई, ठीक है जी। इसके बाद हम इसमें डालने जा रहे हैं अपना एक अदद वाइटनिंग, ये है जी वाइटनिंग कैप्सूल। और इसको मैं यहाँ से कट करके इसके अंदर ही, क्योंकि भाई साहब बाहर निकल आते हैं, ये देख सकते हैं आप वाइटनिंग कैप्सूल। इसके अंदर दो वाइटनिंग के एजेंट्स मैं डाल रही हूँ आपको, मतलब दिनों में ये चट्टा गोरा करके ना आपको हैरान और परेशान कर देगी ये, ठीक है जी। इसके बाद इसके अंदर मेन इंग्रेडिएंट जाने लगा है और वो है जी हमारा ये फ़ायज़ा क्रीम वालों का, मतलब फ़ायज़ा ब्यूटी क्रीम वालों का एक्नी प्लस वाइटनिंग सीरम। तो इसमें आपका एक और फ़ायदा हो जाएगा, वो ये होगा कि अगर आपको एक्नी भी है तो ये उसका भी हल निकाल देगा। तो इसमें जी ग्लो भी आ गया, इसमें आपका मॉइस्चराइज़र भी आ गया, ग्लो भी देगा, मॉइस्चराइज भी करेगा और साथ साथ आपको वाइटनिंग एक अदद हम डाल चुके हैं ऑलरेडी। और ये जी मार्केट से बहुत सस्ता तरीन मिल जाएगा जी फ़ायज़ा वालों की जो है ये सीरम, वाइटनिंग सीरम। अब हम इसको खोल के इसके अंदर ये डाल देंगे। अच्छा, ये जो है वाइटनिंग सीरम आप इसको यूज़ कर सकते हैं क्रीम्स में भी, और आप अगर कोई ब्लीचिंग वगैरह कर रहे हैं तो उसके अंदर भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं।
अच्छा जी, इसके अंदर से ये वाला निकलता है पंप और इसके साथ हम इसको लेंगे। ओहो, बाहर निकाल दिया मैंने। और इसके अंदर हम डालेंगे ड्रॉप्स की फॉर्म में और मैं डालूंगी एक ड्रॉप ऑलरेडी जा चुका है। चल भैया जा, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, बस दस और बस दस ड्रॉप हमने डाल दिए हैं फ़ायज़ा जो है हमारा एक्नी और वाइटनिंग सीरम के। ठीक है, ये बाकी आप रख सकते हैं, आप ब्लीच के अंदर या आप किसी इस तरह की चीज़ में भी इसको यूज़ कर सकते हैं। नहीं तो आपकी जब क्रीम ख़त्म होगी तो दोबारा से आप इसको इस्तेमाल कर लीजिए। ठीक है जी, सब कुछ इसके अंदर डाल चुका है। अब हम क्या करेंगे, अब हम इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और हमारी क्रीम हो जाएगी रेडी। लेकिन अच्छे से मिक्स करना है क्योंकि इसके अंदर ये वेजलिन है, तो इसको हमने अच्छे थे अच्छे से इसके अंदर मिक्स कर देना है। ये लीजिए, ये हमारी जी वाइटनिंग क्रीम हो चुकी है तैयार और इसको आपने लगा लेना है और आप दिनों में चट्टे गोरे हो जाएंगे। तो इसको मैं आप लोगों को अप्लाई करके भी दिखा देती हूँ एक दफ़ा से। ये देखें, और इसको अच्छे से ऐसे एब्जॉर्ब कराना है आपने स्किन के अंदर। तो ये देखें कि एक ग्लो भी, चूँकि हमने इसमें वेजलिन वगैरह भी डाली थी तो इसके अंदर एक ग्लो भी आ गया। ये देखो, ये देखो, ये ग्लो है और ये देखो, ये बिल्कुल हाथ जो है वो मतलब क्या कह सकते हैं इसको, बिल्कुल जो है इसके अंदर कोई ग्लो नहीं आ रही। तो ये देख सकते हो। अच्छा, वाइटनिंग क्रीम डाली हुई है हमने, हर चीज़ वाइटनिंग की हुई है, तो इसका ये मतलब नहीं था कि वाइट वाला इम्पैक्ट देगा, ये आपको वैसे वाइट करेगा। मतलब जैसे जैसे आप डेली लगाते जाओगे, ऐसा नहीं होगा कि आपने मुंह पर लगाया और बहुत ज़्यादा चिट्टापन आ गया, तो ये वो सीन नहीं होगा। ये देखो, ये ग्लो भी करेगा और आपको वाइटनिंग इफेक्ट भी देगा। तो ये दोनों में आप डिफरेंस देख सकते हैं। तो जी जैसा कि आपने देखा कि इस वाइटनिंग क्रीम को बनाने का तरीका कितना आसान था, मतलब इसके अंदर ग्लो भी शामिल कर दिया हमने, एक्नी का भी काम कर दिया, रिंकल्स का भी काम कर दिया और साथ ही साथ हमने आपको वाइटनिंग भी प्रोवाइड कर दी। तो एक ही क्रीम के अंदर आपके काफ़ी मसलों का हल हो चुका है। तो जैसे कि मैंने आपको यहाँ पे अप्लाई करके दिखाया था, ये देखो और ये देखो, ठीक है, यहाँ पे एक ग्लो इफेक्ट आ चुका है, जबकि यहाँ पे ये डल है मेरी स्किन। तो आप लोग देख सकते होगे इन दोनों में डिफरेंस आपके सामने ही था। तो जी ये थी हमारी आज की वाइटनिंग क्रीम। I hope आप लोग को ये अच्छी लगेगी। यस, इसका इस्तेमाल करने का मैं तरीका बताती चलूँ। इसको आपने सिर्फ और सिर्फ रात को इस्तेमाल करना है। आपने अपना चेहरा वॉश करना है, आपका चेहरा नीट एंड क्लीन होना चाहिए। आप जो है इस क्लिनजर भी कर सकते हो, क्योंकि आपका चेहरा बिल्कुल इस क्रीम को इस्तेमाल करने के लिए आपका चेहरा बिल्कुल साफ होना चाहिए। तो रात को आपने डेली इस क्रीम को अप्लाई करना है और उसके बाद सो जाना है। जैसे मैंने तरीका बताया कि इसको थोड़ा सा एडजस्ट करना है स्किन के अंदर और उसके बाद आपने सो जाना है। नाइट क्रीम का भी काम हो जाएगा, ग्लो का भी हो जाएगा, आपकी एक्नी का भी काम हो जाएगा और आपको ये वाइटनिंग भी प्रोवाइड कर देगा। तो घबराने की जरूरत नहीं है इस वाइटनिंग क्रीम के होते हुए, क्योंकि चिट्टे गोरे तो आप हो ही जाओगे। हाँ, और ये मैं बताती चलूँ कि आपने चेहरे पे अप्लाई करना है, चेहरे के साथ साथ आप अपने हाथों पे, अपने पाँव पे भी इस क्रीम को अप्लाई कर सकते हैं। तो हम आपके लिए पूरा पैकेज लेकर आए हैं कि जी आपके हाथ, आपके पाँव और आपका चेहरा, तीनों चीजें ही इसमें जो है कवर कर दी जाएं और तीनों को ही चिट्टा एक साथ कर दिया जाए। तो चंद दिनों के इस्तेमाल से आप गोरे चिट्टे तो जरूर होने वाले हैं, ठीक है। तो आपने इसको डेली रात को अप्लाई करना है। तो I hope जी आपको ये आज की वीडियो अच्छी लगी होगी, और अगर आपको आज की ये वीडियो अच्छी लगी है तो पता तो है आपको क्या करना है, लाइक करना है, सब्सक्राइब करना है, शेयर करना है। और यस, इसके साथ साथ एक और रिक्वेस्ट, आपने मेरे इंस्टाग्राम को जाके फॉलो कर लेना है और मेरा फेसबुक पेज भी लाइक कर लेना है। वहां पे भी आपको डेली की अपडेट्स और जो रील्स और ये सब कुछ वहां पे मिलता रहेगा। तो चले मुझे दीजिए इजाजत, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।